हेलो स्टूडेंट, ये क्लास डीआरटी फ़र्स्ट ईयर के लिए है, जिसमें अपना सब्जेक्ट है रेडियोग्राफी फ़र्स्ट पोजिशनिंग। अपना टॉपिक चल रहा है chest radiography. Chest radiography में अपन ने चेस्ट का AP view, PA view, lateral view, oblique view और लेटरल डिक्यूबाइटस व्यू पढ़ लिया था। लेटरल डिक्यूबाइटस व्यू में इंडिकेशंस अपने क्या रहते हैं? प्लूरल कैविटी में फ्लूइड लेवल चेक करने के लिए। आज अपने उससे आगे के जो दो व्यू हैं उनके बारे में पढ़ेंगे। अब बात करते हैं अपने अपाइकोग्राम व्यू की। ये चेस्ट का अपाइकोग्राम व्यू है। देखो नाम से पता चल रहा है अपाइकोग्राम मतलब अपाइसिस पार्ट में कोई भी फॉरेन बॉडी है या कोई भी मास है लीजन है उसको देखने के लिए, जो कि क्लेविकल बोन के द्वारा सुपर इम्पोज हो जाता है अपने एपी और पीए व्यू में। इसलिए अपने कौन सा व्यू करते हैं? अपाइकोग्राम व्यू। ये एक स्पेशल व्यू है। इसका इंडिकेशन देखो, the view is done mainly for the abnormalities of lung apices and any pathological condition. Lung के कोई अपाइसिस पार्ट में अगर कोई भी पैथोलॉजी है या कोई भी एबनॉर्मलिटी है उसको चेक करने के लिए अपने अपाइकोग्राम व्यू किया जाता है। कैसेट साइज़ की बात करें तो इसमें अपना कैसेट साइज़ रहता है चौदह सत्रह और बारह पंद्रह।
उसके बाद बात करते हैं अपने पोजीशन ऑफ पेशेंट। इसमें पेशेंट की क्या पोजीशन रहेगी, तो एक स्पेशल व्यू है तो इसकी पोजीशन भी एक स्पेशल होती है। तो देखो इसमें patient is erect about 12 inch यानी 30 centimetre in front of cassette in true AP position. यानी पेशेंट क्या है, ट्रू एपी पोजीशन में कैसेट के कैसेट से 12 इंच यानी कि 30 सेंटीमीटर दूर खड़ा होगा। पेशेंट के अपने एपी व्यू करते हैं तो कैसेट के बिल्कुल टच में रह के खड़ा होता है। इसमें क्या करेगा पेशेंट, जो अपनी कैसेट है उससे 30 सेंटीमीटर दूर एपी पोजीशन में खड़ा होगा। Then the patient bends backwards until his shoulder rest on the film. अब पेशेंट क्या करेगा, पीछे की तरफ बेंड करेगा, वहीं 30 सेंटीमीटर दूर खड़ा खड़ा पीछे की तरफ बेंड करेगा और अपने जो शोल्डर्स हैं उनको कैसेट पे टच कर लेगा। यानी पेशेंट क्या है, कैसेट से 30 सेंटीमीटर दूर खड़ा हुआ, उसके बाद पेशेंट पीछे की तरफ बेंड करेगा और कैसेट को यानी कैसेट के अपने शोल्डर को टच कर लेगा। Both hands are placed on hip and elbow pushed backward. दोनों अपने क्या करेगा, हाथों को हिप बोन पे रखेगा और एल्बो को पीछे की तरफ पुश करेगा। नेक्स्ट अपने बात करते हैं पोजीशन ऑफ कैसेट। कैसेट की पोजीशन क्या रहेगी? The upper border of cassette should be 2 inch above to the level of the shoulder. जो अपना शोल्डर का लेवल है उससे 2 इंच ऊपर अपने कैसेट की अपर बॉर्डर को रखते हैं, जो कि अपने चेस्ट के नॉर्मल व्यू में रखी जाती है। सेंटरिंग की बात करें तो सेंटरिंग आएगी अपनी central ray is directed to sternal notch at right angle to the film. अपनी सेंटरिंग कहाँ आती है? जो अपनी सेंट्रल नोच होती है बिल्कुल उस पर अपने सेंटरिंग करेंगे, क्योंकि अपने को क्या है, लंग्स का अपाइसिस पार्ट देखना है, यानी लंग्स का ऊपर का पार्ट देखना है। तो ऊपर का पार्ट देखने के लिए अपने सेंटरिंग कहाँ करेंगे? स्टर्नम नोच पे, यानी बिल्कुल जो अपने स्टर्नम का ऊपरी ऊपर वाला पार्ट होता है स्टर्नम नोच, इस पे अपने सेंटरिंग की जाती है।
ये देखो, अपने को इमेज में दिखा रखा है कि पेशेंट कैसे पीछे की तरफ मुड़ा हुआ है और अपने शोल्डर्स को कैसेट के टच कर रखा है। यानी पेशेंट आया और उसका ऊपर ने क्या है, कैसेट से 30 सेंटीमीटर दूर एपी पोजीशन में खड़ा किया। उसके बाद पेशेंट को बोलेंगे कि पीछे की तरफ बेंड हो, वहीं खड़ा खड़ा पेशेंट पीछे की तरफ बेंड होगा और अपने शोल्डर कैसेट के टच कर लेगा। देखो पहली इमेज में अपने को कैसे शोल्डर टच करने वो दिखा रखे हैं और पेशेंट की आगे से किस प्रकार पोजीशन हो जाएगी, पीछे झुके हुए। उसके बाद इसमें सेंटरिंग दिखा रखी है दोनों इमेजेस में, कहाँ की हुई अपनी सेंटरिंग, स्टर्नल नोच पे, क्योंकि अपने को क्या अपाइसिस पार्ट का व्यू लेना है। अपाइसिस पार्ट कौन सा होता है, लंग्स के ऊपर का पार्ट, उस पार्ट का व्यू लेना है तो अपने सेंटरिंग भी वहीं की जाएगी, इसलिए अपने सेंटरिंग करते हैं बिल्कुल स्टर्नम नोच पर। उसके बाद अपने बात करते हैं रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस की। इसका रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस क्या रहेगा? The view is mainly taken to see the lung apices clearly without clavicle shadow superimposed on the apices. यह व्यू अपना मेनली किस लिए किया जाता है, जो लंग का अपाइसिस पार्ट होता है उसको क्लियरली देखने के लिए और उसको क्या है क्लेविकल शेडो सुपर इम्पोज ना करे। इस प्रकार से अपने को क्या है लंग के अपाइसिस पार्ट को देखना होता है। जब अपने क्या है एपी या पी, एपी व्यू किया जाता है तो जो क्लेविकल के पीछे का पार्ट है उसको क्लेविकल सुपर इम्पोज कर लेती है। जैसे अब जैसे कोई क्लेविकल के पीछे कोई भी मास या लीजन है तो उसको अपने एपी व्यू में नहीं देख पाएंगे, इसलिए अपने क्या करते हैं पेशेंट को थोड़ा सा पीछे की तरफ बेंड करते हैं ताकि जो एक्सरेज है वो अपने क्लेविकल के नीचे से होके पीछे इमेज में अच्छी तरह जो भी मास, लीजन, फॉरेन बॉडी या एबनॉर्मलिटी है उसको दिखा सके। इसलिए लंग के अपाइसिस पार्ट को देखने के लिए अपने अपाइकोग्राम व्यू किया जाता है। Ribs are superimposed on lung field. जो रिब्स है वो लंग फील्ड को सुपर इम्पोज करती है। Heart, aorta and diaphragm is well seen. अपने हार्ट, आरोटा और डायफ्राम के अच्छी तरह सीन हो जाते हैं।
देखो उसके बाद में अपने को अपाइसिस पार्ट की इमेज दिखा रखी है। इसमें क्या है, अपना अपाइसिस पार्ट, क्लेविकल बोन वाला पार्ट क्या है, कैसेट के बिल्कुल टच में रहता है, और जो नीचे लंग्स वाला पार्ट है, डायफ्राम वाला पार्ट, वो कैसेट से थोड़ा सा दूर रहता है। इसलिए अपने को इस इमेज में देखो नीचे लंग्स वाला पार्ट अच्छी तरह क्लियरली सीन नहीं हो रहा है, लेकिन जो ऊपर का पार्ट है, क्लेविकल बोन वाला पार्ट, लंग्स का अपाइसिस पार्ट, वो अपने को अच्छी तरह और क्लियरली सीन हो जाता है। इसलिए अपने क्या है, अपाइसिस पार्ट को अच्छी तरह देखा जाता है। अब आप इसकी एक दो इमेज नेट पे और देख लेना, आपको अच्छी तरह उसमें समझ में आ जाएगा। वैसे अपने है कि अपाइसिस पार्ट को देखने के लिए किया जाता है तो अपाइसिस पार्ट की इमेज क्लियर आनी चाहिए, और जो अपना लंग फील्ड है नीचे का, वो क्या है, कैसेट से थोड़ा सा दूर रहता, तो उसमें लंग फील्ड की इमेज क्लियरली नहीं आ पाती है। अब बात करते हैं अपने इसके एक्सपोजर की। एक्सपोजर क्या रहेगा, डिस्टेंस रहेगी अपनी 180 सेंटीमीटर, केवी रहेगा अपना 60, एमएस रखेंगे अपने 10 और ग्रिड का यूज़ अपने नहीं करेंगे। ये अपने चेस्ट का अपाइकोग्राम व्यू कंप्लीट होता है। इसके बाद में अपने व्यू स्टार्ट करते हैं लॉर्डोटिक व्यू, जो चेस्ट के जो अपने अभी क्या अपन ने लंग्स के ऊपर का पार्ट देखा है अपाइकोग्राम, अपाइसिस पार्ट देखा है अपाइकोग्राम व्यू के द्वारा। अब अपने लॉर्डोटिक व्यू करते हैं, ये उसके बिल्कुल रिवर्स होता है। और इसमें अपने क्या करते हैं, जो लंग के लोअर लोब्स होते हैं उसमें कोई भी प्लूरल इफ्यूजन हो गया या न्यूमोथोरेक्स हो गया, उसको देखने के लिए अपने इमेज ली जाती है। इसमें क्या है, लंग्स का लोअर पार्ट देखा जाएगा, लोअर लोब्स, और अपाइकोग्राम में क्या है, लंग्स के ऊपर का पार्ट यानी अपाइसिस पार्ट है उसको देखा जाता है। इंडिकेशन, इंडिकेशन में क्या आएगा, टू डेमोस्ट्रेट the pneumothorax और एम्फाइसीमा एंड प्लूरल इफ्यूजन। अपने कोई भी न्यूमोथोरेक्स है, एम्फाइसीमा है या प्लूरल इफ्यूजन हो गया है तो उसको देखने के लिए अपने क्या है, लॉर्डोटिक व्यू किया जाता है, क्योंकि कोई फ्लूइड वगैरह है वो अपने क्या है, लंग्स में ऊपर की तरफ नहीं रहेगा, नीचे की तरफ रहेगा, क्योंकि नीचे अपने क्या फ्लूइड आएगा और एयर है वो हल्की होने के कारण ऊपर चली जाएगी। इसलिए उसका लेवल चेक करने के लिए, जो अपने सीपी एंगल्स हैं उनको चेक करने के लिए अपना क्या है, लंग्स के नीचे का पार्ट क्लियरली विजुअल करने के लिए लॉर्डोटिक व्यू किया जाता है। इसमें अपने कैसेट साइज़ की बात करें तो कैसेट साइज़ अपना वही सेम रहता है, चौदह सत्रह और बारह पंद्रह का। अब बात करते हैं अपने पोजीशन ऑफ पेशेंट। पेशेंट की पोजीशन इसमें क्या रहेगी, ध्यान से देखना, ये भी क्या एक स्पेशल व्यू है। अपाइकोग्राम में अपनी क्या पोजीशन थी, पेशेंट एपी पोजीशन में था और अपने शोल्डर को पीछे की तरफ टच कर रहा था, यानी पीछे बेंड हो रहा था। उसी प्रकार इसमें रहेगा, पर इसमें थोड़ा सा रिवर्स हो जाएगा। इसमें पेशेंट क्या है, पीए पोजीशन में रहेगा और पीछे की तरफ बेंड होगा। बेंड पेशेंट पीछे की तरफ ही हो रहा है, लेकिन इसमें अपने पीए पोजीशन में रहेगा और अपाइकोग्राम में एपी पोजीशन में रहता है पेशेंट। देखो, patient is erect facing the cassette. Patient erect position में खड़ा होगा और कैसेट की तरफ फेस करके खड़ा हो जाएगा, जिससे पेशेंट की पोजीशन कौन सी होगी, PA position. The chin is raised and placed on the top of the cassette. और अब अपने क्या करेंगे, पूरी पीए पोजीशन लगाने के लिए पेशेंट की चिन को राइज्ड करेंगे और कैसेट के टॉप में रख देंगे। यानी पेशेंट के बिल्कुल कैसेट के टच में आ गया और पीए पोजीशन में खड़ा हो गया। उसके बाद क्या करते हैं, then the patient hold the cassette stand और the film support the patient bends backward approximately thirty degree. अब इसमें क्या करेगा पेशेंट, कैसेट होल्डर को पकड़ेगा या फिर जो अपने आगे फिल्म लगाई हुई होती है उसको पकड़ेगा और पीछे की तरफ बेंड होगा लगभग तीस डिग्री। यानी जो अपना कैसेट स्टैंड के पास पेशेंट खड़ा होता है उस कैसेट स्टैंड को या कैसेट होल्डर को पेशेंट पकड़ेगा और लगभग तीस डिग्री पीछे की तरफ पेशेंट क्या है, बेंड हो जाएगा। इसमें अपने क्या पेशेंट पीए पोजीशन में खड़ा हुआ तो उसके आगे क्या है, कैसेट होल्डर आया, उसने कैसेट होल्डर को पकड़ा और पीछे की तरफ तीस डिग्री बेंड हो जाता है। अपाइकोग्राम व्यू में क्या होता है, पेशेंट एपी पोजीशन में कैसेट से 30 डिग्री दूर खड़ा होता है, 30 सेंटीमीटर दूर खड़ा होता है और पीछे की तरफ बेंड होता है जब तक कि उसके शोल्डर कैसेट की टच करें, यानी उसको कैसेट के अपने शोल्डर टच करने होते हैं। इसमें पेशेंट के अपने शोल्डर्स को कैसेट से दूर लेके जाएगा, लगभग 30 डिग्री बेंड हो जाता है। और जो अपना लोअर लोब्स होता है, लंग्स के नीचे का पार्ट, वो कैसेट के टच में रहता है।
पोजीशन ऑफ कैसेट, इसमें कैसेट की पोजीशन क्या रहेगी? कैसेट की पोजीशन अपनी वही सेम रहेगी। The upper border of cassette should be 2 inch above to the level of the shoulder. Cassette की अपर बॉर्डर कहाँ रहती है? शोल्डर के लेवल से 2 इंच ऊपर। इसमें अपने सेंटरिंग की बात करें तो सेंटरिंग अपनी कहाँ आएगी? Central lay at the level of fifth dorsal vertebra at right angle to the film. अपने क्या जो पीए पोजीशन में सेंटरिंग रहती है सेम वही सेंटरिंग इसमें रखेंगे कि जो फाइव यानी फिफ्थ डोर्सल वर्टिब्रा होती है डायरेक्ट अपने उस पर सेंटरिंग की जाएगी। देखो अपने को इस इमेज में दिखाया गया है, बट इसमें पेशेंट क्या है, टेबल पर बैठा हुआ है। अपने पेशेंट को इरेक्ट पोजीशन में भी रख सकते हैं या बैठा के व्यू भी ले सकते हैं। इसमें पेशेंट क्या बिल्कुल कैसेट के टच में होकर बैठा, फिर पेशेंट ने क्या किया, कैसेट होल्डर को या जिसमें अपनी फिल्म लगी हुई उसको पेशेंट ने पकड़ा और पीछे की तरफ बेंड हो गया, यानी ऊपर से शोल्डर्स को अपने दूर कर रहा है। लगभग 30 डिग्री पेशेंट बेंड हो जाता है। और पेशेंट के जो लोअर लंग्स का लोअर पार्ट है, यानी लंग्स का जो लोअर पार्ट है वो कैसेट के टच में रहता है और शोल्डर दूर हो जाते हैं। उसके बाद अपने सेंटरिंग की बात करें तो सेंटरिंग अपनी रहती है फोर्थ फिफ्थ डोर्सल वर्टिब्रा पे, जो कि अपनी नॉर्मल व्यू में रखी जाती है। उसके बाद अपने बात करते हैं रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस की। रेडियोलॉजिकल अपीयरेंस में देखो, this view is specially used to demonstrate pneumothorax, emphysema and collapse due to an inhaled foreign body. ये व्यू अपने स्पेशली किस लिए किया जाता है? न्यूमोथोरेक्स को, एम्फाइसीमा को या कोई भी फॉरेन बॉडी के कारण अपना लंग क्या है कोलैप्स हो गया, उसको डेमोस्ट्रेट करने के लिए। The view is also demonstrate right middle lobe collapse और interlobar effusion on right side. ये व्यू क्या दिखाता है अपने को? कोई भी इंटरलोबर इफ्यूजन हो गया, यानी इंटरलोबर मतलब अंदर लोब्स के कोई भी इफ्यूजन हो गया है, उसको चेक करने के लिए, या फिर लंग्स के कोलेप्स हो रहा है, किस कारण कोलेप्स हो रहा है उसको देखने के लिए, या कोई फ्लूइड है लंग्स के बाहर या इंटरलोबर कोई भी इफ्यूजन है उसको, जैसे कि अपने लंग्स के बाहर कोई भी फ्लूइड वगैरह आ गया या कोई फॉरेन बॉडी आ गया जिससे अंदर क्या है लंग्स कोलेप्स हो रहा है, तो उस चीज़ को डेमोस्ट्रेट करने के लिए यह व्यू किया जाता है।
In lordotic view a film should be taken in fully expiration. ये अपना एक ऐसा व्यू है चेस्ट का, अपने चेस्ट के सात व्यू था जिसमें ये सातवां एक ऐसा व्यू है जिसमें पेशेंट का एक्सपायरेशन के अंदर व्यू लिया जाता है। पूरे श्वास को बाहर निकाल के और उसके बाद में पेशेंट का व्यू लिया जाता है। बाकी में अपने क्या इंस्पायरेशन करवाते हैं और उसके बाद व्यू लेते हैं। इसमें फुली एक्सपायरेशन करवाने के बाद पेशेंट का व्यू लिया जाएगा। एंड पूरा श्वास जब बाहर निकल जाएगा तो उसमें बाय चांस जैसे अंदर लंग्स के अंदर कोई एयर बच रही है या लंग्स के अंदर कोई फ्लूइड है, पूरा श्वास बाहर निकाल दिया तो वहाँ से लंग्स क्या है फ्लूइड वाली जगह से कोलेप्स नहीं होगा। तो उस चीज़ का पता लगाने के लिए अपने लोरोटिक व्यू किया जाता है। उसके बाद नेक्स्ट अपना the film in fully expiration is taken to demonstrate a small pneumothorax because the intrapleural pressure is then increase. इसमें क्या अपने मैंने आपको बताया था कोई भी क्या है फुली एक्सपायरेशन में व्यू करवाया जाता है। क्यों करवाया जाता है? जब अपने पूरा श्वास बाहर निकाल देते हैं तो बाय चांस अंदर कोई एयर बच गई या कोई फ्लूइड बच गया, वहाँ से क्या है लंग्स कोलेप्स नहीं हो पाएगा। वहाँ क्या है जो अंदर का प्रेशर होता है इंट्राप्लूरल प्रेशर, इंट्राप्लूरल प्रेशर उसको इंक्रीज करेगा, यानी अपने अंदर का प्रेशर जो लंग्स का प्रेशर है वो बढ़ने लग जाए, क्योंकि वहाँ क्या है कोई एयर बची हुई है या कोई फ्लूइड बचा हुआ है, तो वहाँ से लंग्स क्या कोलेप्स नहीं हुआ, तो उसको अपने क्या बोलते हैं कोई भी स्मॉल न्यूमोथोरिक्स है, तो उसको डेमोस्ट्रेट करने के लिए अपने व्यू किया जाता है। इस इमेज में देखो अपनी जो क्लेविकल बोन है वो क्या है कैसेट से थोड़ी दूर है, तो वो अपने को क्लियरली सीन नहीं हो पाती है। और जो अपना लंग फील्ड है जो कैसेट के टच में है, जैसे कि नीचे का डायफ्राम हो गया, सीपी एंगल्स हो गया, वो अपने को क्लियरली सीन हो जाते हैं। अब इसमें लंग्स में देखो अपने को वाइट वाइट शेडो बीच बीच में हल्की हल्की थोड़ी थोड़ी दिखाई दे रही है, वो अपनी क्या है फ्लूइड है। उस फ्लूइड को क्या है अपने देखने के लिए ये व्यू किया जाता है। इसमें अपने को लंग्स का पार्ट क्लियरली सीन हो जाता है। सेकंड इमेज में देखो अपनी जो क्लेविकल की शेडो वगैरह है, अपाइसिस पार्ट की शेडो, वो अपने को क्लियरली सीन नहीं हो रही है। वो इसी रीज़न से सीन नहीं होती क्योंकि जो अपना अपाइसिस पार्ट है यानी क्लेविकल बोन वाला पार्ट है वो कैसेट से दूर रहता है और जो लंग फील्ड है वो कैसेट के टच में रहता है, इसलिए अपने को लोअर लोब की यानी अपने लंग्स के लोअर पार्ट की इमेज क्लियरली सीन होती है।
नेक्स्ट अपने बात करते हैं एक्सपोजर की। एक्सपोजर इसमें क्या रहेगा, डिस्टेंस रहेगी अपनी 180 सेंटीमीटर, केवी रहेगा अपना 60 और एमएस इसमें अपने अपाइकोग्राम व्यू से थोड़ा सा बढ़ा देंगे। कितना रखेंगे, 16, 16 और ग्रिड का यूज़ अपने नहीं करेंगे। यानी जो अपना अपाइकोग्राम व्यू था उसमें क्या था, पेशेंट एपी पोजीशन में खड़ा होगा, कैसेट से 30 सेंटीमीटर दूर और पीछे बेंड होकर अपने शोल्डर को टच करेगा। ये अपने अपाइकोग्राम व्यू की पोजीशन थी। और लोडोटिक व्यू में क्या होता है, पेशेंट पीए पोजीशन में खड़ा होगा और पीछे की तरफ लगभग 30 डिग्री बेंड होता है। अपाइकोग्राम व्यू अपने क्या है, अपाइसिस पार्ट में कोई भी पैथोलॉजी या कोई न्यूमो मास लीजन है उसको देखने के लिए किया जाता है। और जो अपने लोडोटिक व्यू है ये अपने लोअर लोब्स में, लंग्स के लोअर पार्ट में कोई भी इफ्यूजन है, न्यूमोथोरेक्स है, इन्फाइसिमा है, उसको डेमोन्स्ट्रेट करने के लिए किया जाता है। ये अपने जो चेस्ट की रेडियोग्राफी होती है, चेस्ट के अपने सात view, AP view, PA view, lateral view, oblique view, apicogram, lateral decubitus और लोडोटिक व्यू अपने कंप्लीट होते हैं। एंड चेस्ट की रेडियोग्राफी अपने कंप्लीट होती है। Thank you.